हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 21 अप्रैल 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं 21 अप्रैल 2023 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में युवा पोर्टल लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, डॉक्टर जितेंद्र सिंह। तो हाल ही में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने नई दिल्ली में युवा पोर्टल लॉन्च किया है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने नई दिल्ली में युवा पोर्टल लॉन्च किया, जो संभावित युवा स्टार्टअप को जोड़ने और आगे बढ़ाने में मदद करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल में 6000 रन बनाने वाले दुनिया के चौथे बल्लेबाज कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रोहित शर्मा। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं रोहित शर्मा और यही आईपीएल में 6000 रन बनाने वाले दुनिया के चौथे बल्लेबाज बने हैं। रोहित शर्मा आईपीएल में 6000 रन बनाने वाले दुनिया के चौथे और भारत के तीसरे बल्लेबाज बन गए हैं। भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा से पहले आईपीएल में 6000 रन का आंकड़ा भारत के विराट कोहली, शिखर धवन और ऑस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर ने हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेक्सटाइल पार्क की स्थापना के लिए किस राज्य ने भारत सरकार के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश। तो टेक्सटाइल पार्क की स्थापना के लिए उत्तर प्रदेश राज्य ने भारत सरकार के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने लखनऊ और हरदोई में टेक्सटाइल पार्क की स्थापना के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। टेक्सटाइल पार्क 1000 एकड़ में फैला होगा और इसकी लगभग 5000 करोड़ रुपए के निवेश को आकर्षित करने की उम्मीद है। पार्क का उद्देश्य कपड़ा निर्माण को बढ़ावा देना, रोजगार के अवसर प्रदान करना और स्थानीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना है।
अब उत्तर प्रदेश जो राज्य है, इसकी स्थापना 24 जनवरी 1950 को हुई थी। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हुनथडो सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मणिपुर। तो मणिपुर राज्य के मुख्यमंत्री जी ने हुनथडो सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया है। मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने 18 अप्रैल 2023 को पांचवें हुनथडो सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया। अब मणिपुर राज्य की स्थापना 21 जनवरी दो उन्नीस सौ बहत्तर को हुई थी। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है। मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह और राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने महिला सशक्तिकरण हेतु यूएन की संस्था को कितने डॉलर का योगदान दिया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 5 लाख। तो भारत ने महिला सशक्तिकरण हेतु यूएन की संस्था को 5 लाख डॉलर का योगदान दिया है। संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज ने संयुक्त राष्ट्र महिला लैंगिक समानता और महिला अधिकारिता हेतु संयुक्त राष्ट्र को 5 लाख अमेरिकी डॉलर का चेक सौंपा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय अमेरिकी को हाल ही में प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राज सुब्रमण्यम। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं राज सुब्रमण्यम और इन्हीं को हाल ही में प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। फेडएक्स एक प्रख्यात वैश्विक परिवहन कंपनी के सीईओ और एक भारतीय अमेरिकी राज सुब्रमण्यम को हाल ही में प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार भारत के उत्सर्गीय व्यक्तियों और भारतीय विदेशियों को समर्पित व्यक्तियों को दिया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, investment migration firm Henley and Partners द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के 10 सबसे धनवान शहरों की सूची में कौन शीर्ष पर है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए न्यूयॉर्क। तो investment migration firm Henley and Partners द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के 10 सबसे धनवान शहरों की सूची में न्यूयॉर्क शीर्ष पर है।
Investment migration firm Henley and Partners द्वारा जारी की गई दुनिया के 10 सबसे धनवान शहरों की सूची के मुताबिक 3.4 लाख मिलियनेयर के साथ न्यूयॉर्क दुनिया का सबसे धनवान शहर है। इसके बाद टोक्यो और अमेरिका के बे एरिया का स्थान है और भारत का सबसे धनी शहर मुंबई है, जहां उनसठ हज़ार चार सौ मिलियनेयर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश अंडर ट्वेंटी फीफा विश्व कप की मेजबानी करेगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अर्जेंटीना। तो हाल ही में अर्जेंटीना देश अंडर ट्वेंटी फीफा विश्व कप की मेजबानी करेगा। अर्जेंटीना 2023 अंडर ट्वेंटी फुटबॉल विश्व कप की मेजबानी करेगा। इसने इंडोनेशिया की जगह ली है, जिसे फीफा ने मेजबानी करने से हटा दिया है। फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप 20 मई से 11 जून तक चलेगा और यह पहली बार होगा जब अर्जेंटीना 2001 के बाद टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा। अब अर्जेंटीना जो देश है वो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स है। अर्जेंटीना की मुद्रा है अर्जेंटीना पेसो और अर्जेंटीना के राष्ट्रपति हैं अल्बर्टो फर्नांडीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो किस देश का T E L E O S two उपग्रह लॉन्च करेगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिंगापुर। तो हाल ही में इसरो सिंगापुर देश का T E L E O S two उपग्रह लॉन्च करेगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन 22 अप्रैल 2023 को सिंगापुर के T E L E O S two उपग्रह को लॉन्च करने के लिए तैयार है। इस उपग्रह को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया जाएगा। T E L E O S two एक वाणिज्यिक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है और इसका उपयोग शहरी नियोजन, समुद्री सुरक्षा और आपदा प्रबंधन जैसे विभिन्न अनुप्रयोगों के लिए किया जाएगा। इसरो का पूरा नाम है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी और इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के कुंभम अंगूर को जीआई टैग मिला है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तमिलनाडु। तो हाल ही में तमिलनाडु राज्य के कुंभम अंगूर को जीआई टैग मिला है। अब जानते हैं तमिलनाडु राज्य के बारे में। तो तमिलनाडु जो राज्य है इसकी स्थापना 1773 में हुई थी। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन और राज्यपाल हैं आर एन रवि।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Wisden cricketers of the year चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हरमनप्रीत कौर। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं हरमनप्रीत कौर। यही Wisden cricketers of the year चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर हैं। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर को वर्ष 2023 के लिए Wisden cricketers of the year चुना गया है। Harmanpreet Wisden cricketer of the year बनने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने विकलांग कर्मचारियों के लिए 4% आरक्षण की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र। तो हाल ही में महाराष्ट्र राज्य सरकार ने विकलांग कर्मचारियों के लिए 4% आरक्षण की घोषणा की है। महाराष्ट्र जो राज्य है, इसकी स्थापना 1 मई 1960 को हुई थी। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे और राज्यपाल हैं रमेश बैस। कल की वीडियो में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में किसने फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज अपने नाम किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी नंदिनी गुप्ता। तो हाल ही में नंदिनी गुप्ता ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज अपने नाम किया है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, किसानों को व्यापक सहायता प्रदान करने के लिए किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने किसान संपर्क अभियान शुरू किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।